नमस्कार दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn News Today. आप सभी का Rcn News Today चैनल पर हार्दिक स्वागत है। लगातार इस चैनल के माध्यम से आपको सबसे ऑथेंटिक जानकारी देने का प्रयास किया जा रहा है। चुनाव के बाद क्या होगा? चुनाव के बाद क्या होगा? चुनाव के बाद भर्तियों पर सस्पेंस। चुनाव पीरियड में कितनी भर्तियां प्रभावित होंगी? चुनाव में क्या भर्तियों पर काम चलेगा या रुकेगा? चुनाव में क्या फाइनल रिजल्ट आएंगे? चुनाव में क्या ज्वाइनिंग होगी? चुनाव में क्या डीबी होगी? चुनाव में क्या परीक्षाएं होंगी? अगर परीक्षाएं होंगी तो कैसे होंगी? जो डेट निर्धारित की गई है अभी कैंसिल के संबंध में जानकारी नहीं दी गई है, तो क्या उन तिथियों पर परीक्षा होगी? पूरी खबर इस वीडियो में दूंगा, वीडियो को पूरा देखिएगा। जुड़िए और जोड़ने का प्रयास करिए, सत्य के साथ रहिए, ईमानदारी वाली खबर सुनिए। बोल दिया तो होना वही है, सभी को पता है, पिछला रिकॉर्ड उठाकर देख लीजिए। सब्सक्राइबर देखकर आंकिएगा मत, खबर देखकर आंकने का प्रयास करें। हर एक खबर सौ फीसदी ऑथेंटिक। TGT PGT भर्ती का क्या होगा? असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती का क्या होगा? इन भर्तियों का क्या हाल होने वाला है? 2024 में कंप्लीट हो पाएगी या नहीं? पूरी जानकारी। यूपी पुलिस एग्जाम क्या छः महीने में हो पाएगा? योगी जी ने जो कहा वह बात सत्य निकलेगी या नहीं? क्या भर्ती परीक्षाएं इतने कम समय में कराना संभव है? चुनाव पीरियड में भर्ती परीक्षाओं पर काम कैसे चलेगा? इसके बारे में भी पूरी जानकारी दूंगा। लोकसभा चुनाव 2024 का रिजल्ट 4 जून को जारी क्यों किया जाएगा? आखिरकार 4 अंक निर्धारित क्यों किया गया? 4 अंक के बारे में जो मैं आपको बताने जा रहा हूं, हो सकता है आपको कहीं जानकारी ना मिले। सबसे सटीक, सबसे सही भविष्यवाणी। आगे क्या होगा ईश्वर जाने, लेकिन जो बताऊंगा सत्य बताऊंगा। BPSC tre 3.0 का क्या होगा? क्या वास्तव में पेपर लीक हुआ या नहीं? पेपर लीक के संबंध में आयोग क्या कर रहा है? क्या आयोग भर्ती परीक्षाओं को रद्द करने के विचार में है या नहीं? शासन स्तर पर इसके संबंध में क्या बातें चल रही हैं? क्या शासन स्तर पर इस बात का डर है अगर भर्ती परीक्षा रद्द नहीं किया गया तो चुनाव पर इस पर इसका प्रभाव पड़ेगा? पूरी जानकारी इस वीडियो में। तो वीडियो को पहले लाइक और शेयर कर दें। सटीक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हर एक जानकारी सौ फीसदी ऑथेंटिक इस चैनल के माध्यम से दी जाती है। चुनाव के बाद भर्तियों पर सस्पेंस की बात क्यों चल रही है? कई आयोग, कई बोर्ड भर्ती प्रक्रिया को संपन्न कराने का प्लानिंग कर रहे हैं। लेकिन एक शब्द कह रहे हैं, अगर चुनाव आयोग से परमिशन मिला तो परिणाम आएगा, अगर चुनाव आयोग से परमिशन मिला तो एग्ज़ाम होगा, अगर चुनाव आयोग से परमिशन मिला तो डीबी होगा। मैं आपको बता दूं, निन्यानवे प्रतिशत केस में देखा गया है। अभी एक पोस्ट दिखाया जा रहा है, आप उस पोस्ट को पढ़ेंगे तो आपको मालूम चलेगा। यहाँ पर आप ध्यान से देख सकते हैं, रेगुलर रिक्रूटमेंट, अपॉइंटमेंट और प्रमोशन। देखिए यहाँ पर पूरी बात लिखी हुई है, मतलब किसी के थ्रू हो जो गवर्नमेंट द्वारा रिकग्नाइज्ड बोर्ड हो, UPPSC state public service commission और द स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, और यहाँ पर बताया गया एनी अदर। बात समझ रहे हैं आप? इसको पढ़ने के बाद <laughs> कुछ लोग कहेंगे भर्ती प्रक्रियाओं पर रोक नहीं लगेगी। मैं आपको बताऊं सत्यता क्या है, सुनिए ध्यान से। और भर्ती परीक्षाओं पर चुनाव आयोग के द्वारा रोक क्यों लगाया जाता है, चुनाव आयोग अनुमति क्यों नहीं देता है, इसका रीजन है। देखिए, जब अधिकारी और कर्मचारी के जिम्मे एग्जाम होता है, अगर वही अधिकारी कर्मचारी चुनाव में व्यस्त हों तो चुनाव आयोग के लिए सबसे प्राथमिक तौर पर चुनाव होता है, ना कि आपका एग्जाम होता है, आपकी वैकेंसी होती है। अधिकारी कर्मचारी किसी अन्य प्रोग्राम में व्यस्त ना हो चुनाव को छोड़कर, जिसके कारण चुनाव आयोग के द्वारा परीक्षा आयोजन के संबंध में कोई भी अनुमति नहीं दी जाती है। अगर रिजल्ट के संबंध में अनुमति दे दिया जाए, नियुक्ति के संबंध में अनुमति दे दिया जाए, अगर चुनाव आयोग परमिशन दे तो नियुक्ति भी हो सकता है, रिजल्ट भी जारी हो सकता है, डीबी भी हो सकता है, सब कुछ हो सकता है। लेकिन मान लीजिए उत्तर प्रदेश में बीजेपी की सरकार है और यूपी ट्रिपल एस सी के माध्यम से भर्ती हो रही, यूपीपीएससी के माध्यम से भर्ती हो रही, किसी आयोग या बोर्ड के माध्यम से भर्ती हो रही है, अगर चुनाव आयोग परमिशन दे दिया, भैया आप रिजल्ट निकालिए, डीबी करवाइए, तो जो विपक्ष होता है, जो आम जनता होता है, सोचता है कि राजनीतिक लाभ लेने के लिए चुनाव पीरियड में, आदर्श आचार संहिता पीरियड में जो है रिजल्ट को निकाला जा रहा है, डीबी करवाया जा रहा है, फाइनल रिजल्ट निकाला जा रहा है, एग्जाम कर, इसलिए चुनाव आयोग इन कामों के लिए जल्दी परमिशन देता नहीं, निन्यानवे प्रतिशत परमिशन नहीं देता है। एक प्रतिशत हम नहीं कह सकते भैया, वह गॉड, ईश्वर, खुदा सब पे निर्भर करता है, सबका मालिक एक है, उस पर निर्भर करता है। एक परसेंट तो भगवान के लिए छोड़ ही देना चाहिए, ईश्वर खुदा के लिए छोड़ देना चाहिए।
अब आपके जहन में एक सवाल होगा, नए शिक्षा सेवा चयन आयोग में सदस्य तो आगे अध्यक्ष का आगमन कब होगा? तो अध्यक्ष का आगमन होगा 15 जून के बाद, उससे पहले नहीं। अब TGT PGT परीक्षाएं क्या अगस्त माह में हो जाएंगी? मैं आपको बता दूं, जब अध्यक्ष का आगमन होगा तो तिथि घोषित करने के लिए कम से कम एक से डेढ़ महीने का वक्त चाहिए। उसके तीन महीने बाद परीक्षा आयोजित की जाएगी, दो से तीन महीने बाद, यानी कि आप अध्यक्ष के आगमन से चार महीने बाद परीक्षा के संबंध में सोचिए। तो अगर जून में अध्यक्ष जी आ जाते हैं तो जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, यानी कि सितंबर के लास्ट मानकर चलिए, लेकिन लास्ट मैंने अक्टूबर या नवंबर माह में असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती परीक्षा का आयोजन होगा। सितंबर के लास्ट में, क्योंकि कैंडिडेट की संख्या कम है तो 15 सितंबर के बाद तिथि निर्धारित की जा सकती है। वैसे संभावित महीना मानकर चलिए कि अक्टूबर नवंबर तक असिस्टेंट प्रोफेसर परीक्षा का आयोजन होगा, यूपी टेट परीक्षा का आयोजन होगा। और ऐसा प्रतीत होता कि यूपी टेट के बाद TGT PGT हो, लेकिन भाई वह आयोग का विचार विमर्श है, आयोग उस पर बैठक करेगा, जो निर्णय होगा उसके संबंध में इस चैनल के माध्यम से सबसे सही और सटीक आपको बताया जाएगा। तो आप बात को समझ रहे होंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर रहे होंगे, दिल से दुआ दे रहे होंगे मुझे कि मैं आपको इतनी ऑथेंटिक जानकारी देता हूं तो आप आगे बढ़ो, यही कह रहे होंगे, मुझे खुशी है। यूपी पुलिस एग्जाम 2024 कब होगा, यह भी एक सवाल रहता है सभी के जहन में। यूपी पुलिस एग्जाम के संबंध में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने कहा कि भैया छः महीने के अंदर परीक्षा को करा लिया जाए। छः महीने के डेडलाइन दिया गया है, छः महीने का समय बताया गया है। यह भी कहा गया है कि भैया किराया वसूला नहीं जाएगा। मैं आपको हंड्रेड वन परसेंट बताना चाहता हूं, हंड्रेड वन परसेंट जो बताऊंगा सत्य होगा। सभी को पता है कि मेरी बातें कभी गलत नहीं होती हैं। एक प्रतिशत को छोड़ दिया जाए अगर सरकार के द्वारा उसमें कोई परिवर्तन या आयोग के द्वारा कोई परिवर्तन ना किया जाए। खबर सबसे पहले देता हूँ, तीन तीन महीने चार चार महीने पहले बता देता हूँ, वही होता है। अब यूपी पुलिस एग्जाम्स कब होंगे? अभी टेंडर निकलेगा, नए एजेंसी का चयन होगा, उसके बाद प्रिंटिंग प्रेस का चयन होगा, पेपर छपेगा, तब जाकर सेंटर निर्धारित होगा, तब जाकर परीक्षा होगी। आठ से दस महीने, यानी कि जिस समय एग्जाम कैंसिल हुआ है उससे आठ से दस महीने ऐड कर लीजिए, उसके बीच में आपकी परीक्षा आयोजित की जाएगी।
दोस्तों, खबर वही देता हूं जो सही होता है, फिर मैं बता दे रहा हूं, अगर आज समय नोट कर लेंगे तो हो सकता है भविष्य में आपको भटकना ना पड़े और इस बात को कहने में संकोच ना करना पड़े कि मेरे द्वारा आपको सबसे ऑथेंटिक जानकारी कई महीने पहले बता दी गई थी। लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर आप लोग पूछ रहे हैं, यह भी बता देता हूं, ध्यान से सुनिएगा, बड़े यूनिक खबर है और इस प्रकार की खबर आपको देखने को नहीं मिलेगी, न सुनने को मिलेगी। लोकसभा चुनाव और उत्तर प्रदेश लोकसभा चुनाव और उत्तर प्रदेश लोकसभा चुनाव से ही केंद्र का रास्ता साफ होता है, क्योंकि उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा सीटें हैं, 80 सीटें, और उत्तर प्रदेश चुनाव बहुत ही अहम है अन्य राज्यों के चुनाव की अपेक्षा। अब हम तीन चार बड़े राज्य की बात करें, जैसे उत्तर प्रदेश हो गया, बिहार हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, राजस्थान हो गया, इन सब के बारे में अगर हम बात करें तो सबसे अहम उत्तर प्रदेश है। 4 तारीख का डेट क्यों निर्धारित किया गया सभी को पता है, नहीं पता है तो उतना आप लोगों का दिमाग ही नहीं जाएगा। मैं बताता हूं, आप लोग सुनते होंगे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी कहते हैं अब की बार 400 पार, सुनते होंगे ना, क्या कहते हैं, अब की बार 400 पार। इसलिए 400 का पहला अंक चुनाव रिजल्ट का तिथि निर्धारित किया गया है। भाई कितना सटीक है तो ईश्वर जाने, समय के साथ आपको पता चलेगा। गैपिंग का मतलब समझते होंगे, ज्यादा गैप होगा तो ज्यादा। 4 नंबर किसका है? राहु का नंबर। अगर एस्ट्रोलॉजी में देखा जाए तो 4 नंबर राहु का नंबर होता है, जो मनुष्य के दिमाग को भ्रमित कर देता है और प्रचार के दौरान बड़े-बड़े आपको सपने देखने को मिलेंगे। अपनी कमी को नहीं दिखाया जाएगा, दूसरे की कमी को बताया जाएगा। अगर हम इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन की बात करें, ईवीएम की बात करें, तो ईवीएम में उसका दिमाग सॉफ्टवेयर होता है। जिस तरह से सॉफ्टवेयर डालोगे उस तरह से वर्क करेगा। अगर सॉफ्टवेयर भ्रमित हो जाए तो आप क्या मानोगे? सॉफ्टवेयर भ्रमित हो जाए तो जिसका 25 उसका 50, 50 का 25 हो जाएगा, जिसका लोग आरोप लगाते हैं मैनिपुलेटिंग, मैनिपुलेट किया जा सकता है, उसी को कुछ लोग कहते हैं हैक किया जा सकता है। और चुनाव आयोग स्पष्ट रूप से कह रहा है, स्टेटमेंट दिया है कि भैया 100% सेफ है, मैनिपुलेट नहीं हो सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने फटकार दिया, जुर्माना लगा दिया।
भाई ये देश की जनता, मैं कहता हूं कि पांच लोग हो और पांच लोग में से एक लोग जो घर के मुखिया हो, घर का मुखिया चाहता है कि भैया हम जैसा वर्क करें, हम इसको खिलाएं उसको खाओ, इसको खिलाएं उसको खाओ, हम जो चाहे वही हो। चार लोग कह रहे हैं भैया हम नहीं खाएंगे, हम गोभी नहीं खाएंगे। चार लोग कह रहे हैं भैया सूखी सब्जी बनाओ। तो अगर घर के मुखिया हो और घर के हित में कार्य करते हो, जिस प्रकार से देश हित में कार्य होता है, तो आपको चार लोगों की बात माननी चाहिए। उसी प्रकार से अगर ईवीएम बैन करने की बात आ रही है तो सरकार को बेहिचक कह देना चाहिए कि अगर हमारे अंदर क्वालिटी है, जनता हमें पसंद करती है, चाहे हम ईवीएम से लड़ें चुनाव, चाहे बैलेट पेपर से चुनाव लड़ें, जीतना हमें ही है। हम आंकड़ा 400 बता रहे हैं, 370 बता रहे हैं, 350 बता रहे हैं, हम ईवीएम से लड़ेंगे तभी उतना आएगा और बैलेट पेपर से लड़ेंगे तभी उतना आएगा। लेकिन एक बात समझ में नहीं आता है कि आखिरकार सरकार के द्वारा ईवीएम को बैन क्यों नहीं किया जा रहा है। एक पॉइंट और बताना चाहता हूं, मैं केवल तर्क सहित बातें कर रहा हूं, इसमें मैं किसी का पक्ष नहीं कर रहा हूं। दूसरी बात, जब चुनाव आयोग में चुनाव आयुक्तों की नियुक्ति होनी थी, सभी को पता है नियुक्त हुए हैं दो लोग, सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा था? देखिए, पारदर्शिता बनाए रखने के लिए उसका मुखिया बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मुखिया अगर ईमानदार होगा तो घर बहुत ईमानदारी से चलेगा, मुखिया बेईमान होगा तो घर में खटपट होगा, दे बाहर वाले भी मजा लेंगे और आरोपित करेंगे। तो मुखिया को अच्छा होना चाहिए। चुनाव आयोग में जो मुखिया हैं उनकी बहुत बड़ी भूमिका है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा, क्या कहा कि जब चुनाव आयुक्त आयुक्त की नियुक्ति होगी तो बराबर उसने फंडा रखा कि उसमें सीजीआई शामिल होंगे, उसमें विपक्ष नेता शामिल होंगे और सत्ताधारी के प्रधानमंत्री यानी कि बीजेपी में सबसे हनक रखने वाले देश के प्रधानमंत्री पीएम मोदी शामिल होंगे। तो भाई इसमें दो पक्षीय कार्य नहीं था, एक पक्षीय कार्य था या दो पक्षीय कार्य था या सभी के लिए समान था, तो इसमें सभी के लिए समान था। सीजीआई जिसके तरफ घूमते, सीजीआई जिसको पसंद करते और दो का मत जिस तरफ होता उसी को चुनाव आयुक्त नियुक्त कर दिया जाता। लेकिन जब सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ऐसी बात कही गई तो आखिरकार देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने तुरंत कानून पारित क्यों कर दिया? आप बताओ कि जब केंद्र का प्रधानमंत्री, सत्ताधारी प्रधानमंत्री यानी देश के प्रधानमंत्री और उन्हीं के कैबिनेट के मंत्री एक साथ बैठेंगे और एक विपक्ष का नेता होगा तो उसका बहुमत कभी आएगा?
क्या देश के प्रधानमंत्री जी के खिलाफ क्या मंत्री कोई बोलेगा? अगर वोटिंग तीन में से करना हो तो क्या सत्ताधारी के मंत्री विपक्ष को वोट करेंगे? क्या सत्ताधारी के मंत्री विपक्ष के कहने पर चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कर? कभी नहीं, जो प्रधानमंत्री जी कहेंगे वही कहें। तो इन सब बातों को आपको गूढ़ता से समझना है, ग्रहण करना है दिमाग में। ग्रहण नहीं करेंगे तो कुछ भी नहीं होगा। अगली अपडेट के बारे में बात करते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट खबर दे रहा हूँ, वीडियो लंबा हो रहा है लेकिन बहुत ही यूनिक है। BPSC TRE 3.0 परीक्षा रद्द होगी क्या? मैं आप सभी को बताना चाहता हूं ईमानदारी से, BPSC 3.0 का पेपर लीक हुआ है, यह बात किसी से छुपी नहीं है। कई लोग गिरफ्तार हुए, जिस तरह के साक्ष्य सामने आ रहे हैं उसको देखने के बाद ऐसा प्रतीत होता है कि वास्तव में पेपर लीक हुआ है। किसी को परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। बहुत जल्द बीपीएससी में मीटिंग होगी और निर्णय लिया जाएगा, जांच का निर्णय भी लिया जा सकता है, लेकिन आपकी परीक्षा कैंसिल होना लगभग लगभग तय है। किसी को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। री एग्ज़ाम की आप लोग तैयारी करिए। बाकी कोई अपडेट मिलेगा तो इस चैनल के माध्यम से दिया जाएगा। पूरा वीडियो सुनने के लिए दिल से धन्यवाद।